नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार झाजी किचन्स में। जी हाँ दोस्तों, आज हम जा रहे हैं बनाने कॉफ़ी। बहुत दिनों से मन हो रहा था कहीं बाहर जाके रेस्टोरेंट स्टाइल कॉफ़ी पीते, रेस्टोरेंट में जाके कॉफ़ी पीते, लेकिन कई बार हमारे पास इतना समय नहीं होता है कि हम अपने लिए थोड़ा सा समय निकाल के रेस्टोरेंट में जाके ज़्यादा से पैसे खर्च करके अच्छी सी कॉफ़ी पी सकें। तो मैंने सोचा क्यों ना आज घर में ही रेस्टोरेंट स्टाइल कॉफ़ी बनाई जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने एक कप दूध लिया है, फुल क्रीम दूध लेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं हमने एक कप दूध लिया है फुल क्रीम, और इसको हम एक उबाल अच्छा से आने देते हैं। बस एक उबाल ही आने देना है और मीडियम टू लो फ्लेम पे ही हमें इसे उबलने देना है। जी हाँ दोस्तों, और इधर हम अपनी कॉफ़ी का मैजिक स्टार्ट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपको फेंटना नहीं है, बिल्कुल हाथ को आपको थकाना नहीं है, बस मैजिक तरीके से आपको बाज़ार जैसी रेस्टोरेंट स्टाइल कॉफ़ी तैयार करनी है और आप भी घर बैठे कॉफ़ी का रेस्टोरेंट स्टाइल कॉफ़ी का जायका ले सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा दो चम्मच दूध निकाल लिया है और अब इसी में हम अपना कॉफ़ी का मैजिक स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हम कॉफ़ी का कौन सा मैजिक स्टार्ट करते हैं। दूध में देखिए हमारे एक उबाल आ गया है और यहाँ मैंने जो दूध लिया था दो चम्मच वो ले लिया है और कॉफ़ी ले ली है मैंने डेढ़ चम्मच और डेढ़ चम्मच ही मैंने इसमें चीनी डाल दिया है। और अब इस तरह से विस्क से हम इसको फेंटेंगे और एक बहुत अच्छा सा बहुत थिकनेस अच्छी वाली झाग हम इस जादुई विस्क जादुई विस्क से हम तैयार करेंगे। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल कोई झंझट नहीं, कोई मशीन नहीं चलानी आपको, कोई हाथ नहीं थकाना है। बस पाँच मिनट के लिए आप इस विस्क से इसको इस तरह से फेंटेंगे तो आपकी कॉफ़ी में एक बहुत अच्छी सी थिक झाग बनना शुरू हो जाएगा और कॉफ़ी में जो मज़ा आएगा ना, आप फिर दोबारा कभी रेस्टोरेंट में जाके कॉफ़ी नहीं पियेंगे, फिर तो आप बार-बार घर में ही बना के खुद भी पियेंगे और दूसरों को भी पिलाएंगे। जी हाँ दोस्तों, रेस्टोरेंट वगैरह में जाके हम इन्हीं कॉफ़ियों को काफ़ी पैसे दे आते हैं, लेकिन हम इस तरह से अगर अपने घर में इस कॉफ़ी को बनाएंगे तो वहाँ से ज़्यादा अच्छा स्वाद भी मिलेगा हमें और हम अपने पैसे भी बचा सकते हैं। मैं ये नहीं कहती कि आप रेस्टोरेंट ना जाइए, लेकिन जब कभी हमें प्रॉब्लम होती है, जब हमारे पास टाइम नहीं होता कि हम बाहर जा सकें, आउटिंग कर सकें, तो हम घर में भी इसका मज़ा ले सकते हैं। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल कॉफ़ी का मज़ा घर में ले सकते हैं इस तरीके से। ये देखिए कि इसका कलर कितना चेंज हो गया है। थोड़ी देर फेंटने के बाद ही आप देखोगे कि इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाता है और झाग भी काफ़ी आ जाता है, काफ़ी अच्छी थिकनेस आ जाती है इसमें।
और अब हम इस बॉइल्ड दूध को नीचे करके इसको में, इसमें भी हम विस्क से फेंटेंगे ताकि हमारे दूध में भी एक अच्छा थिकनेस और एक अच्छा झाग उठ जाए, ताकि हमारी कॉफ़ी का टेस्ट जो है और भी जायकेदार हो जाए। तो ये आप देख सकते हैं कि हमारे दूध में भी कितना अच्छा झाग आ गया है। और ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह से इसी तरह से अगर आप भी कॉफ़ी बनाएंगे ना, आपकी कॉफ़ी भी लाजवाब बनेगी। बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल कॉफ़ी भी। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए हमारे दूध में भी कितना अच्छा सा झाग आ गया है। और अब हम इसी झाग वाली दूध में अपनी कॉफ़ी को ऐड करेंगे। इसको हम वापस से, क्योंकि इसका टेम्परेचर ठंडा हो गया था, तो वापस से हम इसको गर्म कर लेते हैं और इसके अंदर भी हम थोड़ा सा विस्क चला लेते हैं। दोस्तों, बहुत ही आसान तरीके से ये हम कॉफ़ी तैयार करेंगे, एकदम टेस्टी कॉफ़ी रेस्टोरेंट स्टाइल। तो अब आपको रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत नहीं है, घर में आप कॉफ़ी का मज़ा लीजिए एकदम कैपुचिनो स्टाइल। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए हमारे दूध में कितना अच्छा झाग आ गया है ना। तो अब हम इसको कॉफ़ी के लिए तैयार करते हैं। ये देखिए हमारे झाग कितना अच्छा सा दूध में हमारे एकदम लाइट वेटेड दूध हो चुका है ये। और इसका जो झाग है ये हमारी कॉफ़ी में एकदम मस्त टेस्ट देने वाला है। ये देखिए कॉफ़ी को मैंने, दूध को मैंने कप में शिफ्ट कर दिया है जिसमें हमने कॉफ़ी फेंटी थी और ये हमारी कॉफ़ी बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कि कॉफ़ी दिखने में कितना, दिखने में कितना अच्छा सा लग रहा है ना, मन कर रहा है जल्दी से पी ले। और ये रेस्टोरेंट स्टाइल कैपेचिनो कॉफ़ी तैयार है आपके लिए। जी हाँ दोस्तों, फिर देर किस बात की, अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप मार्केट जाके, रेस्टोरेंट जाके, होटल में जाके कॉफ़ी नहीं पी सकते हैं अभी, तो घर में तैयार करें इस तरीके से। बिल्कुल बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट कॉफ़ी बनके तैयार है। और बच्चे जो पढ़ने वाले होते हैं वो अपने पेरेंट्स को ना परेशान करके अपने आप कॉफ़ी बना सकते हैं और उनको भी पिला सकते हैं, पेरेंट्स भी खुश हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आसान तरीके की कॉफ़ी। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा सा झाग बना है ना, और इसे पीने में जो स्वाद आता है ना, मज़ा आ जाता है। तो दोस्तों चलिए फिर बनाएं कॉफ़ी। मैं तो कॉफ़ी का जायका लेने जा रही हूँ और आप भी इसको जल्दी से बनाएं और मुझे एक अच्छा सा कमेंट लिख के भेज दें। ये देखिए, इसको हम इस तरह से डेकोरेट भी कर सकते हैं। और हमारी कॉफ़ी बिल्कुल तैयार है पीने के लिए। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।